नूतन धारा, आशीषों की धारा, आत्मा की धारा, अमर प्रेम धारा। दिव्य वचन की धारा, ये है नूतन धारा, शांति की ये धारा, ये है नूतन धारा। बंधन तोड़े, रोग मिटाए, दिल को दिल से मिलाए, नूतन धारा।
आप जानते हैं हम इस समय आगमन काल में हैं। कौन सा काल है ये आगमन काल? क्या होता है? दो तीन महीना पहले हमने प्रभु यीशु के दुखभोग, मृत्यु और पुनरुत्थान का त्योहार मनाया। उससे पहले कलीसिया ने हमें आह्वान किया कि हम लोग 40-45 दिन तक उपवास और त्याग के द्वारा प्रभु के उस त्योहार के लिए अपने आप को तैयार करें। उस काल को हमने कहा चालीसा काल। और अभी ये जो काल है प्रभु के जन्म के त्योहार की तैयारी के तौर पर हमें दिया गया है। हम 24 दिसंबर को या 25 दिसंबर को प्रभु यीशु के जन्म का त्योहार मनाएंगे। उससे पहले करीब 24 दिन कलीसिया हमें सिखाती है कि हम प्रभु के जन्म के त्योहार के लिए अपने आप को तैयार करने के लिए आगमन काल मनाएं। ये आगमन काल है और इस आगमन काल का भाव है हे प्रभु यीशु आइए, जो प्रकाशना ग्रंथ के अंतिम ग्रंथ के अंतिम पंक्ति से पहले की पंक्ति है, हे प्रभु यीशु आइए। इस पूरे आगमन काल में हमारे हृदय में यही बात बार-बार गूंजनी चाहिए कि हे प्रभु यीशु आइए। हम क्यों कहते हैं ये प्रभु यीशु आइए? क्योंकि प्रभु यीशु के आने से हमारे जीवन में मुक्ति आती है, हमारी समस्याओं से हमें छुटकारा मिलता है। hallelujah. पूरे सुसमाचारों में हम पढ़ते हैं कि जहां कहीं भी यीशु गए वहां पर मुक्ति पहुंची। जकेउस का उदाहरण तो है ही है, जहां कहीं भी प्रभु गए वहां पर मुक्ति पहुंची। जहां पर यीशु पहुंचते हैं वहां पर मुक्ति पहुंचती है। अलग-अलग प्रकार की मुक्ति, बंधनों से मुक्ति, दुखों, दुखों से मुक्ति, रोगों से मुक्ति और पाप और पापमय अवस्था से मुक्ति, पापमय आदतों से मुक्ति। इसीलिए प्रभु यीशु का मुक्ति दाता कहते हैं। कुछ देर पहले हमने गीत भी गाया, मुक्ति दिलाई यीशु नाम।
तो इस आगमन काल में हम प्रभु यीशु के जन्मोत्सव के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। क्यों कलीसिया में सिखाती है कि प्रभु के त्योहारों को मनाने से पहले अपने आप को तैयार करना जरूरी है? एक कारण है। कारण यह है कि इस तैयारी के द्वारा हम उस त्योहार के लिए इस कदर तैयार हो जाते हैं कि वो त्योहार एक घटना बनकर नहीं रह जाती है, बल्कि हमारे लिए एक अनुभव बन जाता है। यानी प्रभु यीशु के दुखभोग और मृत्यु और पुनरुत्थान का त्योहार हमने मनाया, न केवल हमने खाया पिया कुछ आवाज की, बल्कि वो हमारे लिए एक अनुभव बन गया। उसी तरह कलीसिया चाहती है कि हर वर्ष अपने बच्चे प्रभु यीशु के जीवन से संबंधित त्योहारों को मनाते समय वो त्योहार का मनाना वो समारोह समारोह ना रह जाए, बल्कि वो हमारे लिए एक अनुभव बन जाए। प्रभु यीशु इस संसार में एक और देवता को बढ़ाने के लिए, एक और, अ, अ, महापुरुष को बढ़ाने नहीं आए थे। प्रभु यीशु ने स्वयं कहा कि स्वर्ग से उतरी हुई जीवंत रोटी मैं हूं, तुम्हें मुझे खाना होगा, यीशु को ग्रहण करना होगा। न केवल यीशु की पूजा आराधना करनी है, बल्कि उनको खाना होगा, मतलब आत्मसात करना है, अपनाना होगा। तो प्रभु यीशु के त्योहारों को मनाते समय हम क्या करते हैं? प्रभु यीशु उस त्योहार के द्वारा इस संसार में जो कृपा लाए थे, उस कृपा को हम अपनाते हैं और ताजे रूप से अनुभव करते हैं। यानी हर विश्वासी के लिए हर क्रिसमस प्रभु यीशु के सच्चे आगमन का त्योहार होना चाहिए। यानी उनके जी-, व्यक्तिगत जीवन में यीशु का आगमन हो जाता है, एक नए सिरे से यीशु उसके जीवन में आ जाता है। इसीलिए कलीसिया में सिखाती है कि हम लोग आगमन का काल मनाएँ। मैंने आपको बताया शायद एक रविवार को किस तरह हमें इस आगमन काल में बर्ताव करना है। हमें अपनी बुराइयों को त्यागना होगा, जिनके अंदर बुरी आदतें थी, फिल्म दिखा देखने की, गंदी फिल्में देखने की, गंदे चित्र देखने की, गंदी किताबें पढ़ने की, छोड़ना होगा। नशे की आदत, शराब की आदत, बीड़ी, सिगरेट, खैनी, पान इत्यादि की आदतें छोड़ना होगा। प्रभु के आगमन के लिए हमें त्याग जरूर करना है। चुगली करने की आदत, चोरी करने की आदत, झूठ बोलने की आदत छोड़ना होगा। और अगर पति पत्नी दोनों आपस में तय करें तो एक दूसरे के साथ जो शारीरिक संसर्ग है वो भी कुछ समय के लिए छोड़ना बहुत अच्छी बात है। तो हमें इस आगमन काल में अपने आप को तैयार करना है, प्रार्थना के द्वारा, परहेज के द्वारा, त्याग के द्वारा और वचन सुनने के द्वारा अपने आप को तैयार करना है। प्रभु यीशु 2000 वर्ष पहले संसार में आ चुके हैं। 24 या 25 तारीख को प्रभु यीशु विशेष रूप से नहीं आएँगे, वो तो आ चुके हैं। एक दूसरी तैयारी है, वो तैयारी क्या है? यानी ये पूरा आगमन काल एक तरह से तैयारी का समय है। वो दूसरी तैयारी क्या है? प्रभु यीशु हर समय हमारे पास आते हैं।
प्रभु यीशु हर समय हमारे पास आते हैं, लेकिन समस्या हम में है कि हम उनको प्राप्त करने के लिए, उनसे मिलने के लिए शायद तैयार नहीं हैं। वचन में लिखा हुआ है, मत्ती का सुसमाचार उसके अध्याय 24, मत्ती का सुसमाचार अध्याय 24 वाक्य 42 से लिखा हुआ 44 तक, बहुत सुंदर वचन है। प्रभु ने क्या कहा है? अध्याय 24 वाक्य 42 से 44 तक प्रभु कहते हैं, इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारे प्रभु किस दिन आएगा। ये अच्छी तरह समझ लो, यदि घर के स्वामी को मालूम होता कि चोर रात के किस पहर आएगा तो वो जागता रहता और अपने घर में सेंध लगने नहीं देता। इसलिए तुम लोग भी तैयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी तुम उसके आने की नहीं सोचते उसी घड़ी मानव पुत्र आएगा। प्रभु यीशु बता के नहीं आते। एक गांव में अचानक मैं पहुंच गया कुछ लोगों के साथ, क्योंकि अन्य गांव में जाना तो उस गांव में अचानक पहुंच गया, तो गांव के लोग अकबका गए। उन्होंने कहा कि swamiji पहले बता के क्यों नहीं आए? क्योंकि कुछ सजा हुआ नहीं था, कुछ सही नहीं था। हर समय तैयार, तैयार होना चाहिए, हर समय हमें तैयार होना चाहिए। प्रकाशना ग्रंथ उसके अध्याय 3 वाक्य 3 में प्रभु कहते हैं, मैं चोर की तरह आऊंगा, मैं चोर की तरह आऊंगा, तुम्हें नहीं मालूम किस समय मैं तुम्हारे पास आऊंगा। तो एक विश्वासी को हर समय प्रभु से मिलने के लिए तैयार होना चाहिए, चाहे वो मृत्यु के रूप में हो या ऐसे ही। प्रभु हमारे जीवन में बराबर आते हैं, लेकिन हमें तैयार होना है। हमारी समस्या है कि हम तैयार नहीं हैं, और जिस समय हम सोचते हैं कि प्रभु आएंगे, शायद उस समय प्रभु आएंगे भी नहीं। प्रभु चोर की तरह आएंगे, प्रभु बिना बताएंगे आएंगे। एक विश्वासी को प्रभु को पाने के लिए, प्रभु की कृपा को पाने के लिए उस तरह तैयार रहना चाहिए जिस तरह एक बगुला मछली पकड़ने के लिए तैयार होता है। अब जाड़े का मौसम है, बारिश के मौसम में आपने देखा होगा जब सर्वत्र पानी रहता है तो जहां पे मिट्टी रहती है वहां पर बगुला आके खड़ा रहता है और उसकी दृष्टि पूरी तरह से पानी पर है। उसकी दृष्टि पानी पर है। क्यों पानी पर दृष्टि है? उसे पता चलना चाहिए किस समय मछली वहां से गुजरेगी। वो यहां वहां ताकता नहीं है, उसकी दृष्टि पूरी तरह से पानी पे है। ज्यों ही मछली आ जाती है वो उसको पकड़ लेता है। उसी तरह हमारी आत्मा को सजग रहना चाहिए। प्रभु यीशु ने कहा मार्कुस अध्याय 14 वाक्य 38 में, जागते रहो और प्रार्थना करते रहो, जागते रहो और प्रार्थना करते रहो। लूकास अध्याय 21 उसके वाक्य, आ, 34 में पढ़ेंगे, प्रभु कहते हैं जागते रहो, तुम नहीं जानते किस घड़ी मानव पुत्र आएगा।
एक विश्वासी को हर समय सजग रहना चाहिए। जीवन में प्रतिपल हमें जीना पड़ता है, विभिन्न प्रकार के कार्य करना पड़ता है, विभिन्न प्रकार के कार्यों में लिप्त रहना पड़ता है, ये तो होता ही है। हर इंसान को काम करना पड़ता है, परिवार को चलाना पड़ता है, विभिन्न कार्यों में डूबना पड़ता है, लेकिन हर समय सतर्क रहना है, ये सोचते रहना है कि प्रभु जब आएँगे उस प्रभु को ग्रहण करने के लिए मैं तैयार रहूँगा। 2000 वर्ष पहले जब प्रभु यीशु आए थे तो प्रभु यीशु के आगमन से पहले, प्रभु यीशु के सुसमाचार के प्रचार से पहले, प्रभु यीशु को ग्रहण करने के लिए, लोगों को तैयार करने के लिए एक महान नबी आए थे। उसका क्या नाम था आपको मालूम है? यूहन्ना बपतिस्ता। एक महान नबी जिनके बारे में प्रभु यीशु कहते हैं सबसे महान नबी वो हैं, यूहन्ना बपतिस्ता आए। हालाँकि उनके ही परिवार के थे, प्रभु यीशु के ही कुटुंब के थे। यूहन्ना बपतिस्ता आए। ईश्वर ने यूहन्ना बपतिस्ता को प्रभु यीशु के आगमन से पहले, प्रभु यीशु के सुसमाचार के कार्य शुरू करने से पहले ईश्वर ने उनको समाज में भेजा, ताकि यूहन्ना बपतिस्ता लोगों को इस तरह तैयार करें कि प्रभु यीशु को लोग आसानी से ग्रहण कर सकते हैं। यूहन्ना बपतिस्ता ने लोगों को पश्चाताप के लिए आह्वान किया और यूहन्ना बपतिस्ता ने पश्चाताप का बपतिस्मा भी दिया। लोगों को आह्वान किया पश्चाताप करो, और कई लोगों के मन में पश्चाताप का भाव आया और उन्होंने अपने पश्चाताप को प्रकट करने के लिए पश्चाताप का बपतिस्मा भी ग्रहण किया। वास्तव में पश्चाताप का मार्ग प्रभु को आसानी से लाने का मार्ग है। जब मनुष्य पश्चाताप के द्वारा अपने आप को छोटा बनाता है, जब मनुष्य पश्चाताप के द्वारा अपने आप को सरल बनाता है, अपने आप को अपने हृदय को मुलायम बनाता है, उस समय प्रभु हमारे जीवन में आसानी से आ जाते हैं। hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
जब हम पश्चाताप करने लगते हैं तो प्रभु हमारे मार्ग की ओर चल पड़ते हैं। उड़ाऊ पुत्र के उस सुंदर दृष्टांत में हम पढ़ते हैं, जिस समय उड़ाऊ पुत्र ने निर्णय लिया कि मैं उठूँगा और पिता के भवन में जाऊँगा, तो क्या हो जाता है? वहाँ पे पढ़ने को मिलता है, ज्यों ही उसने निर्णय लिया कि मैं पिता के भवन की ओर जाऊँगा और पिता के भवन की ओर चल पड़ा, पिता उस पुत्र की ओर दौड़ पड़ता है, पुत-, पिता उस पुत्र की ओर जाता है। जब हम लोग पश्चाताप करने लगते हैं तो हमारे लिए प्रभु आस के लिए आसानी से रास्ता बन जाता है। पश्चाताप एक आसान, सरल और सुनिश्चित रास्ता है जिसके जरिए प्रभु हमारे पास आएँगे। बोलिए hallelujah.
Hallelujah.
यूहन्ना बपतिस्ता ने लोगों को प्रभु यीशु को ग्रहण करने के लिए, प्रभु यीशु की वाणी को ग्रहण करने के लिए तैयार किया। कैसे तैयार किया, उन बातों पर आज हम लोग मनन चिंतन करेंगे। लूकास का सुसमाचार उसके अध्याय 3 वाक्य 4 और 5 में दिया हुआ है। लूकास का सुसमाचार अध्याय 3 वाक्य 4 और 5, वहाँ पे यूहन्ना बपतिस्ता कहते हैं, निर्जन प्रदेश में पुकारने वाले की आवाज, यूहन्ना बपतिस्ता निर्जन प्रदेश में रहते थे, लोगों के बीच में नहीं रहते थे, समाज में नहीं रहते थे। जंगल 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 जंगल, निर्जन प्रदेश, वहां पे जंगल नहीं होता था, निर्जन प्रदेश जहां पे लोग नहीं होते थे। उनकी क्या आवाज थी? प्रभु का मार्ग तैयार करो, प्रभु का मार्ग तैयार करो, उसके पथ सीधे कर दो। सभी लोग कान खोलकर सुनेंगे। भक्ति करना अच्छा है, बाइबल पढ़ना अच्छा है, फूल पत्ती चढ़ाना, अगरबत्ती चढ़ाना, मोमबत्ती चढ़ाना सब अच्छा है, लेकिन ये काफी नहीं है। हर मनुष्य को प्रभु के लिए एक मार्ग तैयार करना होता है। हर मनुष्य को निर्णय लेना होता है कि मेरे जीवन में मैं प्रभु को आने देना चाहता हूं। हर मनुष्य को यह निर्णय लेना चा-, चाहिए कि मैं प्रभु के सहारे जीना चाहता हूं। प्रभु मैं तुझे अपने जीवन में स्वागत करना चाहता हूं। वचन में हम पढ़ते हैं लूकास के सुसमाचार के अध्याय उन्नीस में जक्केउस के बारे में बहुत सुंदर बात हमें पढ़ने को मिलती है कि जक्केउस ने बड़े आनंद के साथ यीशु को अपने घर में स्वागत किया। लोग चंगाई चाहते हैं, लोग नौकरी चाहते हैं, लोग पैसा चाहते हैं, लोग लड़की लड़का बच्चा इत्यादि चाहते हैं, ये काफी नहीं है। प्रभु को अपने जीवन में स्वागत करना जरूरी है। अगर प्रभु आपके जीवन में आए तो ये सब आपके जीवन में आया। अगर प्रभु आपके जीवन में नहीं आए तो कुछ नहीं आया। तो एक विश्वासी को हमेशा सोचना चाहिए कि मुझे प्रभु को ग्रहण करना है, प्रभु के लिए अपने अंदर लालायित होना है और प्रभु के लिए मार्ग तैयार करना। आज सवाल कीजिए, क्या आज तक मैं इतने दिन यहाँ पे आता हूँ, वचन सुनता हूँ, पूजा पाठ में जाता हूँ, मिसा बलिदान में जाता हूँ, क्या वास्तव में मैंने स्वेच्छा से प्रभु के लिए एक मार्ग तैयार किया, रास्ता तैयार किया कि मेरा प्रभु आ जाए? शायद ही हमने किया है। हम लिप्त हैं पूजा पाठ में, प्रार्थना में। क्या हमने कभी सोचा कि हमारे जीवन की समस्याओं का समाधान यीशु है? बार बार मैं आपको बताता हूं। क्या हमने आज तक सोचा कि हमारे जीवन के समस्याओं का समाधान यीशु है? हमें यीशु के लिए ललायित होना है और यीशु के लिए एक मार्ग तैयार करना है, यीशु के लिए मार्ग बनाना है। अपने में निर्णय लेना है कि मैं यीशु के सहारे जीना चाहता हूं। हे यीशु मेरे जीवन में आना, उसके लिए मुझे क्या करना होगा प्रभु बोल। आप बताइए क्या क्या बताया जाता है। यूहन्ना बपतिस्ता कहते हैं क्या करना है मार्ग तैयार करने के लिए, पथ सीधा करने के लिए क्या क्या करना होता है। नंबर वन, पहला है हर एक घाटी भर दी जाएगी।
हर एक घाटी भर दी जाएगी। जो गड्ढे हैं उसको भर देना चाहिए। ये घाटी क्या है? पहाड़ है, घाटी है, समतल होना जरूरी है, तभी गाड़ी चलेगी, रथ चलेगा, कोई भी आएगा। हर घाटी समतल की जाएगी। ये घाटी क्या है? ये घाटी क्या है? हमारे अंदर जो हीन भावना, दोष भावना हमारे अंदर आ जाती है। वचन में लिखा हुआ है, आप पढ़ेंगे मत, लूकास के सुसमाचार के अध्याय 18 में, वहां पर हम पढ़ेंगे दो व्यक्ति प्रार्थना करने के लिए मंदिर गए। एक था एक फरीसी जो धर्म का ज्ञाता था, और प्रभु के सामने उसने ताना सीन-, सीना तान कर कहा कि प्रभु मैं भला हूं, मैं ये सब करता हूं, मैं, अ, रोजा रखता हूं, मैं दान देता हूं। लेकिन एक दूसरे व्यक्ति के बारे में वहां पे लिखा बताया गया है, वो व्यक्ति कौन है? नाकेदार, जो समाज में पापी ठहराया गया था, जो वास्तव में अपने आप में पापी समझता था। वचन में लिखा हुआ है वो अपने सिर तक ऊपर उठाने से, उठाने के लिए हिम्मत नहीं रखता था। वो सिर लटकाया हुआ था, वो दुखी था। पाप हमारे सिर को नीचा कर देता है, पाप हमारे अंदर घाटी उत्पन्न करता है, पाप हमें खोखला बना देता है। प्रवक्ता ग्रंथ अध्याय 21 उसके वाक्य 4 में लिखा हुआ है, हर अपराध दुधारी तलवार की तरह है जिसके घाव का कोई इलाज नहीं है। हर पाप हमें घाव कर देता है, घायल कर देता है। उसी के वाक्य 3 में लिखा हुआ है कि पाप सिंह के पाप दांत की तरह है, जिसके दा-, सिंह के दांत की तरह है जो मनुष्य की आत्मा का विनाश करता है। जब हमारे अंदर पाप रहता है, एक घाटी उत्पन्न हो जाती है, एक खोखलापन उत्पन्न हो जाता है, हीन भावना उत्पन्न हो जाती है, दोष भावना उत्पन्न हो जाती है। तो हमें इसको भरना है। पाप में अपनी आदतों से को से स्वतंत्र होना है। तो घाटी को भरने का मतलब है अपने अंदर जो बुरी आदतें हैं, जो पापमय आदत है। कई बहनें हमसे कहते हैं कि हमारे पति आते हैं लेकिन सड़क पर हमको छोड़कर चले जाते हैं, इसके अंदर नहीं आते हैं। क्यों? पति शराब पीते हैं। हाँ, बहुत शराब पीते हैं। उसके अंदर का पाप उसको अंदर आने नहीं देता है, उसके अंदर का पाप उसको खोखला कर देता है, अपने में हीन भावना महसूस करता है, दोष भावना महसूस करता है। पाप इंसान को कितना छोटा बना देता है।
आदम और हेवा के बारे में वचन में लिखा हुआ है, ईश्वर ने उस, उनको अपना प्रतिरूप बनाया, सामर्थ्य से भर दिया, शक्ति से भर दिया, लेकिन वही आदम और हेवा पाप करने के बाद वचन में लिखा हुआ है भाग जाते हैं, ईश्वर से भाग जाते हैं और पेड़ों के पीछे छिप जाते हैं। उनकी स्वतंत्रता छिन जाती है, वे अपने में हीन भावना महसूस करते हैं। हालाँकि वहाँ पर कोई और नहीं था कि वे छिप जाएँ, लेकिन ईश्वर से वे छिप जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर पाप था। जब हमारे अंदर पाप रहता है, पाप हमें हमारी स्वतंत्रता को छीन लेता है, पाप हमारे आनंद को छीन लेता है, पाप हमारे अंदर दूसरों के प्रति जो अच्छी भावना है उसको छीन लेता है, हमें खोखला कर देता है, पाप हमें घायल कर देता है, घाटी की तरह कर देता है, हमारे अंदर जो संभावनाएँ उसको छीन लेती है। कितना खतरनाक होता है पाप, कितना खतरनाक होता है पाप। तो पहली बात है, प्रभु को स्वीकार करने के लिए, मार्ग तैयार करने के लिए इस घाटी को भर देना। ये आगमन का काल ऐसा समय है जब प्रभु हमारी मदद करेंगे। अगर हम चाहेंगे तो प्रभु हमारी मदद करेंगे। बुरी आदतों को छोड़ना चाहेंगे, जरूर प्रभु आपकी मदद करेंगे। लेकिन आपको निर्णय लेना है कि प्रभु के लिए मैं मार्ग तैयार करूँगा और उसके लिए मैं इस घाटी को भर दूँगा कि मेरे अंदर जो बुरी आदतें हैं प्रभु मैं इससे छुटकारा पाना चाहता हूं, मैं स्वतंत्र होना चाहता हूं, मैं भी खुलकर हंसना चाहता हूं, मैं भी स्वतंत्र जीवन जीना चाहता हूं, मैं भी सबके सामने आना चाहता हूं, मैं हीन भावना महसूस करना नहीं चाहता हूं। हमारे अंदर एक ऐसी तीव्र इच्छा होनी चाहिए, तब प्रभु हमारे जीवन में आ जाएँगे। hallelujah.
hallelujah.
तो पहला है हर एक घाटी भर दी जाएगी। दूसरा है हर एक पहाड़ और पहाड़ी समतल की जाएगी। हर एक पहाड़ और पहाड़ी समतल की जाएगी। ये पहाड़ और पहाड़ी क्या है? हमारे और प्रभु के बीच में जो पहाड़ है उसको समतल करना जरूरी है। ये पहाड़ मेरे हिसाब से सबसे पहला पहाड़ हमारा अहंकार है। एक अहंकारी के जीवन में प्रभु नहीं आते। एक अहंकारी के रूप जीवन में कई दुनिया के लोग आ सकते हैं, प्रभु नहीं आ सकता है, ईश्वर नहीं आ सकता है। ईश्वर और अहंकार एक साथ नहीं जा सकता है। हमारे अहंकार एक बड़े पहाड़ की तरह हमारे सामने होते हैं और ये अहंकार हमें प्रभु को देखने से रोक देता है। हमारे अहंकार को छोड़ना होगा। लोगों का अहंकार होता है, घमंड होता है, अपने सौंदर्य पर घमंड होता है, मैं सुंदर हूं। अपने स्वास्थ्य पर घमंड होता है, मैं मजबूत हूं, मैं पहलवान हूं, मैं निरोग हूं। अपनी संपत्ति पर घमंड होता है, मेरे पास इतना है, इतना बड़ा बंगला है, इतने कार हैं, इतने यह है, बैंक में इतना पैसा है। अपने रंग पर घमंड होता, मैं गोरा हूं।
अपने परिवार पर घमंड होता है, मेरे पिता ये थे। और इंसान इतना घमंडी हो जाता है कि उसके सामने एक बहुत बड़ा पहाड़ आ जाता है, जिसके कारण वो ईश्वर के साथ संपर्क नहीं जोड़ पाता है। इस पहाड़ को हमें समतल करना है। एक अहंकारी के जीवन में ईश्वर कभी नहीं आ सकता है। वो जानते हैं, 2000 वर्ष पहले प्रभु यीशु संसार में आए तो प्रभु यीशु को गरीब लोगों ने स्वागत किया, आम लोगों ने स्वागत किया, लेकिन उस जमाने के यहूदी धर्म के धर्म नेता, उन्होंने यीशु के तिरस्कार किया। वे घमंडी थे। हम नियम जानते हैं, हम धार्मिक नियम जानते हैं, हम जानते हैं कि मसीहा कहाँ पे आएगा, हमें धर्म ग्रंथ मालूम है, ये क्या होता है, ये कौन होता है। उन्होंने यीशु में सिर्फ मनुष्य देखा और कहा ये मरियम का बेटा है, ये यूसुफ का बेटा है, लेकिन यीशु के अंदर छिपे हुए दैविकता को वे देख नहीं पाए। यीशु के द्वारा आए हुए ईश्वर को वे देख नहीं पाए। घमंडी लोग यीशु को स्वागत नहीं कर सकते हैं। यहां भी कौन आते हैं? सरल लोग आते हैं, सिंपल लोग, दुखी आते हैं। वचन में लिखा हो, प्रभु यीशु ने स्वयं कहा दरिद्रों को सुसमाचार सुनाया जाता है। किसको सुनाया जाता है? ये दरिद्र कौन होता है? दरिद्र का मतलब सिर्फ जिसके पास पैसा नहीं वो नहीं है, मतलब जो दुख में है, जो पीड़ा में है, जो दर्द में है, वही यीशु की खोज में आते हैं और वे यीशु को पाते, पाते हैं, यीशु का अनुभव करते हैं। जो घमंडी होते हैं दुख में भी वे प्रभु के पास नहीं आते हैं। अरे नहीं यार, हमारे पास पैसा, हम अस्पताल जाएंगे कि यहाँ चले जाएंगे प्रभु के पास, क्या प्रभु के पास। तो हमारे जीवन में प्रभु को हमारे जीवन में आने के लिए एक बहुत बड़ी बाधा है हमारा घमंड रूपी पहाड़। जब घमंड रूपी पहाड़ छोटा हो जाएगा, समतल किया जाएगा, तो यीशु हमारे जीवन में आ जाएंगे। दूसरा पहाड़ है हमारी आसक्ति, हमारा मोह, धन के प्रति मोह, लोगों के प्रति मोह, सांसारिक पद, अधिकार, यश, नाम के प्रति मोह, कुर्सी के प्रति मोह। जो इस प्रकार मोह रखने वाले हैं उनके जीवन में प्रभु का आगमन नहीं हो सकता है। जिनके अंदर इस प्रकार की आसक्ति होती है, इस तरह की आसक्ति होती है। जक्कईउस के बारे में हम पढ़ते हैं, जक्कईउस के बारे में लिखा हुआ है कि वह बहुत बड़ा धनी इंसान था, प्रमुख नाकेदार यानी चीफ इनकम टैक्स ऑफिसर। उसके बाद बहुत पैसा था, किसी चीज की कमी नहीं थी, लेकिन वो तब तक यीशु को अपने जीवन में स्वागत नहीं कर पाए जब तक कि उसने ये घोषित नहीं की कि मैं अपनी संपत्ति का आधा हिस्सा गरीबों में देने को तैयार हूं।
तो हमारे जीवन में जो हमारी आसक्ति है, हमारी धन संपत्ति है, हमारी जो पकड़ है, हमारा जो मोह है, ये मोह प्रभु और हमारे बीच में एक बहुत बड़ी बाधा बना देता है, एक पहाड़ की तरह होता है। उसको छोटा करना है, घटाना है, घटाना है। हो सकता है यहां पे बैठे कई लोग अमीर नहीं है, उनके पास धन नहीं है, आर्थिक रूप से गरीब हैं, लेकिन हो सकता है उनके अंदर अपने लोगों के प्रति मोह हो। मैं जानता हूं अधिकतर लोग बहुत बहुत ज्यादा मोह रखते हैं, मोह समझते हैं ना, बहुत ज्यादा लगाव, मेरा बेटा, मेरा बेटा, मेरा बेटा, बेटी, अगर बेटे को कुछ हो गया, बाप रे, टूट गई, बर्बाद हो गई। यानी हमारे अंदर बहुत ज्यादा मोह होता है। ये मोह, अधिक लगाव हमारे और प्रभु के बीच में एक बहुत बड़ी बाधा बन जाती है, एक बहुत बड़ा पहाड़ बन जाता है। हमें छोटा करना है। इसीलिए प्रभु यीशु ने कहा मत्ती के सुसमाचार अध्याय 10 वाक्य 37 में प्रभु ने कहा, जो अपने मां बाप को मुझसे ज्यादा प्यार करता है वो मेरे योग्य नहीं है। जो अपने बच्चों को मुझसे ज्यादा प्यार करता है वो मेरे योग्य नहीं है। यीशु को पाने के लिए हमें इस मोह का परित्याग करना होगा। प्रेम है सबके प्रति, प्रेम रखिए अपने बच्चों के प्रति, लेकिन मोह नहीं रखना चाहिए। इतना लगाव, इतनी आसक्ति नहीं होनी चाहिए कि प्राथमिकता बच्चों को दें, बिल्कुल नहीं। पहला स्थान प्रभु को, उसके बाद बच्चों को, पक्का होना चाहिए। जहां भी ये गणित बिगड़ जाता है वहां पे गड़बड़ियां आ जाती हैं, वहां पे परेशानी आ जाती है। ये गणित पक्का होना चाहिए। मेरे जीवन में पहला स्थान प्रभु को, मेरी पत्नी के जीवन में पहला स्थान प्रभु को, मेरे बच्चों के जीवन में पहला स्थान प्रभु को, मेरे जीवन में पहला स्थान पत्नी को नहीं होनी चाहिए, होना चाहिए। मेरे जीवन में पहला स्थान पति को नहीं होना चाहिए। मेरे जीवन में बच्चों को पहला स्थान नहीं होना चाहिए। सब मिलकर प्रभु को अपना पहला स्थान बनाएंगे, वो परिवार सुदृढ़ है, उस परिवार में प्रभु की आशीष होगी। hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
तो हमारे जीवन में जो घमंड है, अलग-अलग प्रकार का घमंड, हमारे जीवन में जो मोह है, जो आसक्ति है, उसको समतल करना जरूरी है। काट काट कर समतल करना है। बोलिए hallelujah, Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
तीसरा है टेढ़े रास्ते सीधे करना। क्या करना होगा? टेढ़े रास्ते सीधे करना। टेढ़े मेढ़े रास्तों को सीधा करना है। ये टेढ़े रास्ता क्या होता है? हमारे अंदर बहुत ज्यादा टेढ़ापन आ चुका है। जब ईश्वर ने हमारी सृष्टि की, हमें ईश्वर के बराबर, ईश्वर के प्रतिरूप सृष्टि किया था। हम लोग कितने अच्छे थे, लेकिन जैसे जैसे हम उम्र में बढ़ते जाते हैं, हम टेढ़े होते जाते हैं। पहले खुलकर बोलते थे मम्मी ये हो गया कोई बात नहीं, उसके बाद छिपा के रखते हैं। मम्मी पूछती है, 10 बार पूछेगी, हो गया है।
पहले पहले चोरी करते हैं बहुत डर लगता है, लेकिन बाद में चोरी करने में कोई संकोच नहीं है। तो हम लोग धीरे धीरे टेढ़े होने लगते हैं। कारण क्या है? कारण हम जानते हैं कि दुनिया टेढ़ी है, इसीलिए दुनिया में सफल होने के लिए हम धीरे धीरे टेढ़े होते जाते हैं। कहा जाता है ना, सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है तो टेढ़े कर दो, सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है तो टेढ़े कर दो। हम धीरे धीरे टेढ़े होने लगते हैं। उत्पत्ति ग्रंथ के अध्याय आठ उसके वाक्य इक्कीस में लिखा हुआ है। उत्पत्ति ग्रंथ अध्याय आठ उसके वाक्य इक्कीस में लिखा हुआ है, मनुष्य की प्रवृत्ति बुराई की ओर है। ईश्वर ने हमको अच्छा बनाया, लेकिन धीरे धीरे हमारी प्रवृत्ति बुराई की ओर हो गई, हमारा झुकाव बुराई की ओर हो गया, हम टेढ़े होने लगे। वचन है यिर्मयाह नबी का ग्रंथ उसके अध्याय सत्रह वाक्य नौ में लिखा हुआ है। यिर्मयाह नबी अध्याय सत्रह वाक्य नौ में लिखा हुआ है, मनुष्य का हृदय सबसे कपटी और अविश्वसनीय है। मनुष्य का हृदय सबसे कपटी और अविश्वसनीय है। मनुष्य का हृदय बहुत कपटी हो गया है, छली हो गया है, उसके अंदर बहुत छल आ गया, कपट आ गया है। बोलता कुछ है, करता कुछ और है, बोलता कुछ है और मन में कुछ और है। हम कपटी होते जा रहे हैं, टेढ़े होते जा रहे हैं। एक बहुत सुंदर वचन है सूक्ति ग्रंथ उसके अध्याय सत्रह वाक्य बीस में लिखा हुआ है। सूक्ति ग्रंथ अध्याय सत्रह वाक्य बीस में लिखा हुआ है, जिसका हृदय दुष्ट है वह कभी उन्नति नहीं करेगा। जिसका हृदय दुष्ट है वह कभी उन्नति नहीं करेगा। हम अपने हृदय को टेढ़ा करते जाते हैं, लेकिन प्रभु का वचन कहता है कि जिसका हृदय दुष्ट है वो कभी उन्नति नहीं करेगा। हमें अपने मार्ग को सीधा करना होगा। हो सकता है कि आज तक हम टेढ़े थे, लेकिन प्रभु के पास आने के बाद हमें अपने मार्ग को सीधा करना है। हो सकता है कि आज तक हम बहुत ज्यादा घूस लेते थे, लेकिन प्रभु के पास आने के बाद सीधा होना है। एक भाई जी ने यहां पे आके आपको साक्ष्य सुनाया था, आपको याद होगा, कटक से आए थे, उड़ीसा के कटक से, भाई उपेंद्र जी ने। वे डीएसपी थे पुलिस में, उन्होंने रिजाइन किया और उन्होंने मुझसे कहा कि जानते हैं फादर क्यों किया था मैंने? क्योंकि मुझे जैसे जैसे मुझे प-, मेरी पदोन्नति होती गई, प्रमोशन होता गया, मैं मजबूर हो रहा था कि मुझे घूस लेना है, इसीलिए मैंने सोचा कि ये नौकरी नहीं करूंगा।
मेरे पास कम पैसा है, कोई एतराज नहीं है, मैंने रिटायरमेंट ले लिया, वॉलंटरी रिटायरमेंट, कुछ पेंशन मिल जाता उतना मेरे लिए काफ़ी है, लेकिन मैं घूस नहीं लूंगा। और उन्होंने कहा कि इतने साल मैंने पुलिस, अ, डिपार्टमेंट में काम किया, एक नया पैसा मेरे जेब में घूस का नहीं आया है। एक बेटी समान एक बहन झारखंड की सरकार में काम करती है। उन्होंने मुझसे कहा कि आप जानते हैं swamiji, मेरे टेबल पर कोई फाइल आता ही नहीं है, क्योंकि सभी लोग उसी तरह के हैं, टेढ़े मेढ़े टेढ़े मेढ़े टेढ़े मेढ़े। मेरे टेबल पर एक फाइल नहीं आता है क्योंकि मैं सीधा हूं, मैं सीधी हूं, मैं टेढ़ा काम नहीं चाहती हूं।